नमस्कार भक्त जनों, मैं आपको भगवान भोलेनात और माता पार्वती की एक अतिस सुन्दर कथा सुना रही हूं कि जब शिवजी ने मगर मच बनकर माता पार्वती की परिक्षा ली माता पार्वती शिवजी को पती रूप में प्राप्त करने के लिए खोर तप कर रही थी उनके तप को देखकर देवताओं ने शिवजी से देवी की मनोकामना पूर्ण करने की प्रात्ना की शिवजी ने पार्वती जी की परिक्षा लेने सब्तरिशियों को भेजा सब तरिशियों ने शिव जी के सैकड़ो अवगुन गिनाएं पर माता पार्वती जी को महादेव के अलावा किसी और से विवा करना मंजूर नहीं था विवा से पहले सभी वर अपनी भावी पत्नी को लेकर आश्वश्त होना चाहते हैं इसलिए शिव जी ने स्वेम भी पार्वती जी की परिख्षा लेने की ठानी भगवान शंकर प्रकट हुए और पार्वती को वरदान देकर अंतर ध्यान हुए इतने में जहां वे तप कर रही थी वही पास में तालाब में मगर मशनिक लड़के को पकड़ लिया लड़का जा भीच कर ले जा रहा था लड़के ने देवी को देख कर कहा मेरी ना तो मा है ना बाप है ना कोई मित्र है माता आप मेरी रक्षा करें पार्वती जी ने कहा हे मगर मच इस लड़के को छोड़ दो मगर मच बोला दिन के छटे पहर में जो मुझे मिलता है उसे अपना आहार समझ कर स्विकार करना मेरा नियम है ब्रह्म देव ने दिन के छटे पहर इस लड़के को भेजा है मैं इसे क्यों छोड़ू पार्वती जी ने विंती की तुम इसे छोड़ दो बदले में तुमें जो चाहिए वहां मुझसे कहो मगरमच बोला एक ही शर्त में मैं छोड़ सकता हूँ आपने तब करके महादेव से जो वर्दान लिया है यदि उस तब का फल मुझे दे दोगी तो मैं तुमें छोड़ दूँगा पार्वती जी तयार हो गई उन्होंने कहा अपने तब का फल तुमें देने को तयार हूँ ल ये भी संभव नहीं है पार्वती जी ने कहा मेरा निश्चे पक्का है मैं तुमें अपने तब का फल देती हूँ तुम इसका जीवन दे दो मगरमच ने पार्वती जी से तब दान करने का संकल्प करवाया तब का दान होते ही मगरमच का धे तेज से चमकने लगा मगर बोल हे पार्वती देखो तब के प्रभाव से मैं तेजस्ट भी बन गया हूँ तुमने जीवन भर की पूंजी एक बच्चे के लिए व्यर्थ कर दी है चाहो तो अपनी भूल सुधारने का एक मौका और दे सकता हूँ पार्वती जी ने का हे मैं तो तब करके पुने भी ये फल प्राप्त कर सकती हूँ किन्तु यदि तुम इस लड़के को निगल जाते तो क्या इसका जीवन वापस मिल जाता देखते ही देखते वे लड़का हो गया मगर मच लुप्त हो गया पार्वती जी ने विचार किया मैंने तब तो दान कर दिया है अब उन्हें तब आरम करती हूँ पार्वती ने फिर से तब करने का संकल्प किया भगवान सदाश्वी फिर से प्रकट होकर बोले हे पारवती भलाब क्यों तपकर रही हो पारवती जीने का हे प्रभू मैंने अपने तपका फल दान कर दिया है आपको पती रूप में पाने के समकल के लिए मैं फिर से वैसा ही घोर तपकर आपको प्रसंद करूंगी महादेव बोले मगर मच और लड़के दौनों रूपों में मैं ही था तुमारा चित प्राणी मात्र में अपना सुक दुख का अनुभव करता है या नहीं इसकी परिक्षा लेने को मैंने ये लीला रची अनेक रूपों में दिखने वाला मैं एक ही हूँ मैं अनेक शरीरों में शरीरों से अलग निर्विकार हूँ तुमने अपना तप मुझे ही दिया है इसलिए अब और तप करने की जुर्रत नहीं है देवी ने महादेव को परणाम कर प्रसंद मन से विदा किये बोले बाब भोले नात और माता पारवती की जै